पहला क्वेश्चन है, यदि पहले सीखा गया कार्य नए सीखे जा रहे कार्य में बाधा उत्पन्न करता है तो इनमें से कौन से टाइप का ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग होगा? तो इसके अंदर है हमारे पास पॉजिटिव, नेगेटिव, ज़ीरो ट्रांसफ़र या फिर प्राइमरी। तो जो इसका आंसर होगा वो होगा नेगेटिव ट्रांसफ़र। और इसका रीज़न ये होगा क्योंकि जब पहले कोई भी हमने कार्य सीखा हुआ है और जो नए सीखे जा रहे कार्य के अंदर बाधा उत्पन्न कर रहा है तो इस वजह से नेगेटिव ट्रांसफ़र होगा। और इसका एक एग्जांपल भी देख लेते हैं हम कि यदि हमने कोई भी पहले जैसे कि मान लो वॉलीबॉल सीख ली और वॉलीबॉल खेलने के बाद हम अगर फुटबॉल खेलेंगे तो उसके अंदर हमें एक बार स्टार्टिंग स्टार्टिंग में प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी, क्योंकि वॉलीबॉल में हम बॉल को हाथ से मारते हैं और फुटबॉल में वही हाथ पे बॉल लग जाती है तो उसका फाउल होता है। जैसे अगर स्कूटी चलाते हैं या भी या फिर कोई और ऑटोमेटिक कार चलाते हैं और उसके बाद हमें मैनुअली कोई भी कार वगैरह या फिर बाइक चलाने पड़े तो उसमें हमें स्टार्टिंग में प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, क्योंकि एक में हमें गियर नहीं शिफ्ट करने पड़ते और दूसरे के अंदर हमें गियर शिफ्ट करने पड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a stage of Freud psychosexual development. तो इसके अंदर जो सिगमंड फ्रायड थे उनमें से कौन सी स्टेज नहीं है साइकोसेक्सुअल की? तो इसके अंदर हमें पता है ओरल स्टेज भी है, लेटेंसी स्टेज भी है और एनल स्टेज भी है। तो इसका जो आप ऑप्शन जो होगा करेक्ट होगा वो होगा option second, pre operational stage. जो प्री ऑपरेशनल स्टेज है ये जीन पियाजे की स्टेज है। नेक्स्ट है, which schedule of reinforcement is most effective. इनमें से रेनफोर्समेंट का सबसे बेस्ट और मोस्ट इफेक्टिव कौन सा पार्ट है? Variable ratio, continuous reinforcement, fixed interval reinforcement या फिर फिक्स्ड रेशियो। तो जो इसका आंसर होगा वो वेरिएबल रेशियो होगा, because जो वेरिएबल रेशियो होता है उसके अंदर बच्चा जो होता है अपने डिज़ायर्ड जो बिहेवियर होता है और अच्छे काम करता रहता है, क्योंकि उसे पता नहीं होता कि उसे कब रेनफोर्समेंट मिलेगा, तो वो रेनफोर्समेंट की उम्मीद में पॉजिटिव और गुड बिहेवियर अपना करता रहता है। नेक्स्ट हमारा the fact that fish can not fly and owls can not learn to swim is an indication of. ये किस चीज़ की इंडिकेशन है? लैक ऑफ रीइंफोर्समेंट, कि उन्हें अच्छे से रीइंफोर्समेंट नहीं मिला, इस वजह से जो फ़िश है वो फ्लाई नहीं कर पाती। तो ये ऑप्शन तो बिल्कुल ही रॉन्ग हो गया। दूसरा है लैक ऑफ their experiences, तो उनके पास एक्सपीरियंस, जब वो उनके पास स्किल ही नहीं है, ना ही आउल के पास फिन्स है ताकि वो स्विम कर सके, तो वो ये भी एक्सपीरियंस की तो बात ही नहीं होती यहाँ पे। लेजीनेस ऑफ these creature, तो लेजीनेस वाला भी ऑप्शन नहीं होगा, तो हमारे पास एक ही करेक्ट बचता है जो कि बिल्कुल ही ठीक ऑप्शन है, the effect of biological limits on learning. तो इसके अंदर ये है कि जो लर्निंग पे है वो हमारी बायोलॉजिकल फैक्टर्स जो है वो भी अफेक्ट करते हैं। तो वही है, जब आउल के पास फिन्स ही नहीं है और गिल्स ही नहीं है तो वो स्विम कैसे कर पाएगा? पानी के अंदर जाते ही वो मर जाएगा। और वहीं जो फ़िश है वो फ्लाई क्यों नहीं कर पाती? क्योंकि उसके पास विंग्स नहीं है, वो उड़ ही नहीं सकती इस वजह से। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option number four, the effect of biological limits on learning. Next है हमारे पास the concept of shaping has been given by. जो शेपिंग का कॉन्सेप्ट है वो इनमें से किसने दिया था? तो इसका आंसर है बी एफ स्किनर जो थे उन्होंने ही हमारे को शेपिंग का कॉन्सेप्ट दिया था।
फिर नेक्स्ट है अकॉर्डिंग टू शेल्डन, शेल्डन के द्वारा which of the following is not a type of personality, इनमें से पर्सनैलिटी का कौन सा टाइप नहीं है? तो इसका जो आंसर होगा वो है हमारा इथोमॉर्फी। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not the psychoanalytical method of personality measurement. इनके अंदर से साइको एनालिटिकल मेथड ऑफ पर्सनैलिटी का कौन सा नहीं है? तो हमारे को पता है जो साइको एनालिटिकल का है उसके अंदर फ्री एसोसिएशन भी एक पार्ट है, वर्ड एसोसिएशन भी और ड्रीम एनालिसिस भी। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आंसर नंबर टू। और ये सारे क्योंकि एक ऑप्शन है और इसके अंदर हमें नॉट पूछा है तो ये इस तरीके से रॉन्ग हो जाएंगे। नेक्स्ट है हमारे पास the tendency of pre operational child to focus on one aspect of situation neglecting other aspect has been termed by पियाजे as, जो कि पियाजे ने बात करी थी कि बच्चे का एक फोकस करता है, एक ही चीज़ पे फोकस करता है और जो उसके अलावा बाकी चीज़ें होती हैं उन्हें नेगलेक्ट करता चला जाता है। तो उसने इसका आंसर दिया था केंद्रीकरण, कि मतलब जो एक ही एक ही चीज़ पे बच्चा फोकस करेगा और बाकी चीज़ों को नेगलेक्ट कर देगा। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, which of the following is method to teach autistic children. इनमें से जो ऑटिज्म वाले बच्चे होते हैं उनको पढ़ाने का कौन सा तरीका होता है? इस तो इसका आंसर है पी ई सी एस। जो पी ई सी एस है हम उनसे बच्चे के अंदर को पढ़ा सकते हैं, क्योंकि जो ऑटिज़्म वाले बच्चे होते हैं उनके अंदर बिहेवियर के भी और भी साथ में काफ़ी सारी हमें बीमारी देखने पर को मिलती है, इस वजह से हम उन्हें पी ई सी एस से पढ़ाएंगे। Which of the following may act as primary reinforcer. तो इनके अंदर से जो प्राइमरी रेनफोर्समेंट है वो कौन सा करेगा प्ले? तो प्रेजिंग, प्रेजिंग प्राइमरी नहीं है और सेइंग वेरी गुड, प्रेजिंग और सेइंग वेरी गुड ये दोनों एक ही तरीके से हो जाते हैं और ये दोनों जो हमारे पास हैं ये सेकेंडरी रेनफोर्समेंट के अंदर इंक्लूड आ जाते हैं। तो जैसे बिस्किट देना है, कोई भी फिजिकल उन्हें प्रॉम्प्टिंग करना, वो हमारे पास प्राइमरी रेनफोर्सर होंगे। तो इसका आंसर होगा option number second, a biscuit. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, डिसग्राफिया। तो डिसग्राफिया किस चीज़ का टाइप है? तो डिसग्राफिया दोस्तों लर्निंग डिसेबिलिटी का टाइप है। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है who among the following first gave the theory of moral development. तो जो दोस्तों मॉरल डेवलपमेंट की थ्योरी है वो हमें सबसे पहले दी थी जीन पियाजे जी ने। और जैसे कि हमें पता है जो कोहल्सबर्ग थे उन्होंने जीन पियाजे की ही वो स्टडी को पढ़ के, थ्योरी को पढ़ के अपनी थ्योरी दी थी। तो जो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा, सबसे पहले हमें थ्योरी ऑफ मॉरल डेवलपमेंट दी थी जीन पियाजे जी ने। तो एक और क्वेश्चन यहाँ पे जीन पियाजे से रिलेटेड हमें देखने को मिलेगा। तो क्वेश्चन है the ability of class grouping develops during, जो क्लास ग्रुपिंग की जो एबिलिटी है वो बच्चे के अंदर कौन सी स्टेज के अंदर आ जाती है? तो ये दोस्तों हमारे को आ जाती है कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज में, जो कि जिसकी एज थी सेवन से इलेवन ईयर्स।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, a child says mama today the sun is sad, it indicates which of the following limitation of pre operational thought. तो जब बच्चा कहता है कि मम्मी आज सन जो है वो सैड है, तो इसके अंदर हमें कौन सी स्टेज देखने को मिलती है थॉट बच्चे के अंदर? तो इसके अंदर एमिनिज्म देखने को मिलती है। नेक्स्ट है, according to cognitive development theory of पियाजे, in which of the following process children either modify और form a new schema based on new experience. तो जो पियाजे ने ये बात कही थी हमारे को अकोमोडेशन के अंदर कि जो भी बच्चा होगा या तो मॉडिफाई करेगा कोई भी प्रीवियस स्कीमा को या फिर नया जो स्कीमा है या बनाएगा। तो न्यू बनाना या फिर मॉडिफाई करना वो दोनों अकोमोडेशन के अंदर आएंगे। According to Vygotsky, the upper limit of tasks that a learner can successfully perform with the assistance of more prominent individual is termed as. मतलब कि वो वाली स्टेज जिसके अंदर कि बच्चा किसी की हेल्प लेके कहाँ तक अचीव कर पाता है, जिससे अचीवमेंट बढ़ जाता है, तो उसे कौन सी स्टेज कहते हैं वाइगोत्स्की के थ्रू या द्वारा। तो इसका जो आंसर है वो है लेवल ऑफ पोटेंशियल डेवलपमेंट। तो जैसे कि हम एक बार देख लेते हैं, ये कोई भी बच्चे, बच्चा है तो इसकी सबसे पहले होती है एक्चुअल डेवलपमेंट, वो है इसकी ए पॉइंट तक, ए पॉइंट तक एक्चुअल डेवलपमेंट है, मतलब उसको यहाँ तक नॉलेज है उसके पास ए तक, पर वो उसकी जो अगर वो किसी की हेल्प ले तो वो एक बी पॉइंट तक पहुँच जाता है। तो जो बी पॉइंट है वो हमारे पास है वो पोटेंशियल डेवलपमेंट की बच्चा हेल्प लेने के बाद कहाँ तक पहुँच सकता है। और जो ए है वो एक्चुअल डेवलपमेंट है, है कि मतलब उसे एक्चुअली आता कितना है। और जो ये वाला है ए और बी जो है ये होता है दोस्तों हमारा Z D, Z D P, मतलब कि इसके अंदर ही हेल्प लेते हैं और इसी को जेड डी पी कहा है वाइगोत्स्की ने। नेक्स्ट हमारा which term refers to extra cues design to increase the chances of a students providing the correct answer to a question. तो इसके ऑप्शन देख लेते हैं, ब्रेन, ब्रेनस्टॉर्मिंग, प्रॉम्प्ट या सजेशन या नन ऑफ दिस। तो दोस्तों इसे प्रॉम्प्टिंग कहा गया है और जो बच्चे ब्रेनस्टॉर्मिंग लगा के आए हैं ये बिल्कुल ही गलत हो गया, क्योंकि जो ब्रेनस्टॉर्मिंग होता है ये एक ग्रुप एक्टिविटी है और साथ साथ इसके अंदर मतलब बच्चे के अंदर डाइवर्जेंट थॉट्स डेवलप करने के लिए हम जनरली ब्रेन, ब्रेनस्टॉर्मिंग करवाते हैं। नेक्स्ट है मॉडलिंग इज बेस्ड ऑन, जो मॉडलिंग है वो हमारे को एल्बर्ट बेंड्यूरा की थ्योरी में देखने को मिलता है और जो थी सोशल कॉग्निटिव थ्योरी के अंदर। नेक्स्ट है Albert Bandura is known for his theory of, जो एल्बर्ट बेंड्यूरा है वो कौन सी थ्योरी के लिए जाने गए थे, तो वो थी उनकी सोशल लर्निंग दोस्तों। Autism was first described by, तो ऑटिज्म को सबसे पहले डिस्क्राइब करा था कैनर ने।
नेक्स्ट है which of the following is not a component observation learning. तो इनमें से ऑब्जर्वेशन लर्निंग की पहले देख लेते हैं इनमें से कौन सा कौन सा है। अटेंशन, रिटेंशन, प्रोडक्शन। तो ये तीनों जो हैं ये ऑब्जर्वेशन लर्निंग के टाइप है और उसकी एक स्टेजेस है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन फोर। जो प्रोडक्शन के बाद जो फोर्थ स्टेज यहाँ पे होनी चाहिए थी वो होनी चाहिए थी मोटिवेशन, या फिर कई बार उसे रेनफोर्समेंट भी लिखा जाता है वो। हमारा according to Bronfenbrenner bio bioecological model the parents and siblings of a child are example of. तो जो पेरेंट्स और सिबलिंग है वो जो एग्जाम्पल है वो है माइक्रो सिस्टम के, या फिर माइक्रो सिस्टम के बाद कई बार हम उसे डायरेक्ट इन्वायरमेंट में भी इंक्लूड कर देते हैं, या फिर इंटीमेट या फिर इमीडिएट इन्वायरमेंट के अंदर भी इन्हें इंक्लूड कर दिया जाता है। नेक्स्ट है हमारा which of the following is not stage of Bruner's cognitive development theory. तो इनमें से कौन सी थ्योरी के अंदर नहीं थी ब्रूनर की? तो इनएक्टिव स्टेज भी थी, आइकॉनिक स्टेज भी थी, सिंबॉलिक स्टेज भी। तो यहाँ पे जो तीनों ऑप्शन है ये यहाँ पे ब्रूनर की स्टेज के अंदर थी कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी की। तो यहाँ पे नॉट पूछा है तो जो इसका आंसर होगा वो है आर्कलिक स्टेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है according to Mayer and Salovey which of the following process is not an aspect of emotional intelligence. तो अंडरस्टैंडिंग भी है, परसेप्शन भी है, मैनेजमेंट भी। तो जो इसका करेक्ट ऑप्शन है वो है कंस्ट्रक्शन। फिर है Kohler's research with Sultan supports which theoretical view of learning. तो जो कोहलर्स ने सुल्तान पे थ्योरी दी थी अपनी, उसके अंदर सबको पता है वो था insight learning theory. Out of sight out of mind best describe. तो इसको एक बार आप हिंदी में देख लेंगे तो वहाँ से आपको बिल्कुल ही क्लियर हो जाएगा। दृष्टि से हटने के बाद मस्तिष्क से हट जाना, मतलब जब आपकी आंखों से कोई भी चीज़ हट गई तो वो आपके माइंड से भी हट जाना। तो ये कौन सी स्टेज के अंदर बेस्ट डिस्क्राइब किया गया है जीन पियाजे ने? तो इसका जो पहला ही ऑप्शन है वही है कि जो अर्ली सेंसरी मोटर स्टेज होती है उसी के अंदर जब भी बच्चों की आंखों के आगे से कोई भी चीज़ अगर आप उनसे ले लोगे और छुपा दोगे तो उसे तुरंत ही भूल जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the study of which of the following lies at the intersection of psychology and pedagogy. तो जो दोस्तों हमारी एजुकेशनल साइकोलॉजी होती है उसी के अंदर ये दोनों आती है, साइकोलॉजी और पेडागोजी को दोनों को इंक्लूड जब करते हैं तो वो एजुकेशनल साइकोलॉजी के अंदर इंक्लूड करे जाते हैं। The concept of scaffolding has been given by, जो स्कैफोल्डिंग जो टर्म कॉइन करी गई थी वो ब्रूनर ने करी थी, पर जो इसको सबसे पहले यूज़ करा था कॉन्सेप्ट का स्कैफोल्डिंग को वो यहाँ पे वाइगोट्स्की ने यूज़ करा था। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है वाइगोट्स्की। तो सेकंड लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, the attraction of a girl child towards her father was termed by Sigmund Freud ने, मतलब जो एक लड़की का अपने फादर के प्रति अट्रैक्ट होना वो किसे क्या कहा था? तो दोस्तों वो था इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स।
फिर उसके बाद जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है वो था who believed that infant brain is like a tabula tabula rasa. तो दोस्तों सबको पता है हमें जो तबला रसाया था वो जो हमारे जो जॉन लॉकी थे उन्होंने दिया था।